हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग थ्री मॉडल बनाने जा रहे हैं। आप स्क्रीन पे देख रहे हैं मैंने एक थ्री मॉडल बनाया है, जिसके लिए मैंने ड्राइंग पेपर के बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट साइज़ के स्क्वायर क्यूब्स बना लिए हैं और उसको थोड़ा सा डेकोरेट भी किया है लाइन से और उनको अरेंज किया है। तो ज़रूरी नहीं है आपको भी क्यूब्स ही बनाने हैं, आप जो भी आपके पास अवेलेबल हो या आप जो भी शेप्स आप बना सकते हैं। किसी किसी को बहुत इंटरेस्ट रहता है तो अलग-अलग शेप आप ट्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे शेप्स बना लिए हैं, डिफरेंट डिफरेंट साइज़ के शेप्स है। तो इन सारे शेप्स को अभी मैं आपको अरेंज करके दिखाती हूँ। थोड़े थिक ड्राइंग पेपर से या टिंटेड पेपर से आप बहुत ही आसानी से ऐसे थ्री डी बेसिक शेप्स बना सकते हैं। और कोई भी एक बेस के लिए आपको रखना है और उसको बाकी के सारे शेप अरेंज करना है। तो कहाँ पे वो फिट हो रहा है, कहाँ पे आ, फिट करने से मॉडल आपको अच्छा लगेगा, तो वो देखते हुए आपको एक एक पार्ट को स्टिक करते जाना है।
देखो इस तरह से मॉडल को हर बार आपको टर्न करके देखना है, कहाँ से अभी कौन सा शेप फिट हो सकता है और वो कैसे फिट किया तो वो अच्छा दिखेगा, इसके बारे में आपको सोचना है और फिर उसको फिट करना है। तो यहाँ पे धीरे धीरे हमारा मॉडल जो है तैयार हो गया है, रेडी हो गया है। देख रहे हैं कितना अच्छा लग रहा है थ्री डी लुक उसका। तो यहाँ पे और एक थ्री डी मॉडल आपको वेस्ट मटेरियल से बना के दिखाऊँगी मैं।
कभी आपके पास ऐसे मेडिसिन के बॉटल्स रहते हैं या तो बहुत सारे रेक्टेंगल या स्क्वायर शेप में बॉक्सेस रहते हैं तो उनको, उन रेडीमेड बॉक्स को लेके भी आप इस तरह का मॉडल बना सकते हैं। अब हम लोग इन बॉटल के साथ एक मॉडल बनाएँगे।
ज़रूर ट्राई कीजिए स्टूडेंट, कोई भी आप थ्री मॉडल बना सकते हैं। मैंने आपको तीन ऑप्शंस दिए हैं यहाँ पे, तो आप, आपको जो इजी लगेगा, जो मटेरियल आपके पास अवेलेबल होगा, उससे आप ये मॉडल बना सकते हैं।
जो बनाने के बाद अगर आप इसको कलर करते हैं, अगर आपके पास स्प्रे कलर है, कॉपर, ब्लैक, ब्राउन, तो इसको स्प्रे की हेल्प से आप इसको कलर करोगे तो बहुत अच्छा दिखेगा। ओके, तो ज़रूर ट्राई कीजिए student. Take care, bye bye.